गाइज इस वीडियो में मैं आपको ओथो और thiva character की एबिलिटी बताने वाला हूं कि उनकी एबिलिटी में किस तरीके का बदलाव हुआ है। और इससे पहले मैंने एक और वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने पांच कैरेक्टर की एबिलिटी के बारे में बताया था और जब मुझे पता चला था तो पांच कैरेक्टर की एबिलिटी ही चेंज हुई थी, लेकिन हाल फिलहाल में मुझे पता चला है दो कैरेक्टर और के बारे में, तो उनकी एबिलिटी इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ। और यदि आपको जानना है कि पाँच कैरेक्टर की एबिलिटी किस तरीके से चेंज हुई तो आपको चैनल पर वीडियो मिल जाएगी। तो यहाँ पर हम ओथो और thiva की एबिलिटी जानने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले ओथो कैरेक्टर की एबिलिटी किस तरीके से चेंज हुई है, तो आप देख सकते हो कि पहले इसकी क्या एबिलिटी थी कि किसी भी एनिमी को हम निपटाते थे तो 50 मीटर के अंदर में जितने भी एनिमी हैं उनकी लोकेशन अपन को भी पता चलती थी और अपने साथ साथ अपने टीममेट को भी पता चलती थी। और गाइज इस एबिलिटी में हमें कोई भी कूल डाउन टाइम नहीं देखने को मिलता था क्योंकि ये एक पैसिव स्किल कैरेक्टर था। तो ओथो कैरेक्टर की पहले ये एबिलिटी थी कि किसी भी एनिमी को हम निपटाते थे तो उसके पचास मीटर के दायरे में जितने भी बंदे हैं उनकी लोकेशन हमें पता चल जाती थी। लेकिन अपडेट के बाद इसकी क्या एबिलिटी होने वाली है तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो इसका पचास मीटर का सर्कल है वो यहाँ पर बन जाएगा पचहत्तर मीटर का, मतलब कि पचहत्तर मीटर तक के एनिमी की लोकेशन हमको पता चलेगी। और पहले हमें सिर्फ एक दो सेकंड के लिए यही लोकेशन पता चलती थी जो कि मिनी मैप के ऊपर, लेकिन अपडेट के बाद यहाँ पर छः सेकंड के लिए हमें एनिमी की लोकेशन पता चलने वाली है। किसी भी एनिमी को हम निपटाते हैं तो उसकी जो लोकेशन है वो छः सेकंड के लिए पता रहेगी और इसका जो फायदा है वो हमारा साथ साथ हमारे टीममेट को भी देखने को मिलेगा। और जो ओथो कैरेक्टर में हमें लोकेशन पता चलती है वो चलती है मैप के ऊपर। तो गाइज आपको मैप के ऊपर देखना पड़ेगा कि किस तरीके से यहाँ पर एनिमी की लोकेशन आपको पता चलती है, तो आपको एनिमी की लोकेशन पता चल जाएगी वो भी छः सेकंड के लिए। बस आपको किसी भी एनिमी को निपटाना है। तो ओथो कैरेक्टर की एबिलिटी इसी तरीके से चेंज हुई थी। अब चलते हैं इसके बाद वाले कैरेक्टर की तरफ जिसका नाम है thiva character. तो गाइज इसकी एबिलिटी भी यहाँ पर चेंज होने वाली है। तो इसकी यहाँ पर क्या एबिलिटी आप देख सकते हो, किसी भी फ्रेंड को हम रिवाइव देते हैं तो वो यहाँ पर 25% जल्दी यहाँ पर रिवाइव होता है और रिवाइव होने के 5 सेकंड के अंदर में उसको मिलती है 40 एचपी जो कि है मैक्स लेवल पर। तो गाइज अपडेट के पहले thiva character की एबिलिटी ये थी कि किसी को भी हम रिवाइव देते थे तो 25% जल्दी रिवाइव हो जाता था और रिवाइव होने के 5 सेकंड के अंदर में उसको 40 एचपी देखने को मिलती थी। और अपडेट के बाद इसकी एबिलिटी में क्या चेंज होगा, गाइज अभी तक तो अपडेट नहीं आया है, लेकिन जब भी आएगा उसके बाद thiva की एबिलिटी में क्या चेंज होगा मैं आपको बताता हूँ। तो गाइज अपडेट के बाद इसकी एबिलिटी कुछ इस तरीके की हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो 25% है वो 30% हो जाएगा। किसी भी हम अपने फ्रेंड को रिवाइव देंगे तो वो 25 की जगह 30% जल्दी रिवाइव होगा। अपडेट के बाद ये चेंज हो जाएगा और रिवाइव होने के बाद उसको मतलब 40 एचपी मिलती है, तो अपडेट के बाद उसको मिलेगी 50 एचपी, वो भी 5 सेकंड में, मतलब कि हर एक सेकंड में 10-10 एचपी उसको मिलती जाएगी। तो गाइज अपडेट के बाद thiva character की एबिलिटी इस तरीके से चेंज होने वाली है और ओथो की तो बता दिया। और इससे पहले यहाँ पर पांच कैरेक्टर की एबिलिटी भी चेंज हुई थी, तो उसकी वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी। यदि आपने अभी तक नहीं देखा कि क्या बदलाव हुआ है तो वीडियो देख लेना। तो गाइज इनकी एबिलिटी में कुछ इसी तरीके का बदलाव हुआ था। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना।